हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 2.2 का Question number 3। तो Question number 3 क्या कहता है, find the value of the following. यहाँ पे हमें चार पार्ट्स दे रखे हैं और हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पे हम जो इस्तेमाल करेंगे वो कौन सी प्रॉपर्टी होगी, यहाँ पे जो है वो हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इस्तेमाल करेंगे। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होती है, A B plus C is equals to A into B plus A into C, जहाँ पर ए बी सी हमारे क्या हैं, होल नंबर हैं। तो इसका इस्तेमाल करेंगे। पहले हम पार्ट ए देख लेते हैं। यहाँ पे ये हमारा क्या है, two ninety seven into seventeen plus two ninety seven into three. यहाँ पे भी टू नाइन्टी सेवन है, यहाँ पे भी टू नाइन्टी सेवन है, तो ये इस फॉर्म में लिख रखा है। इसको हम क्या करेंगे, इस फॉर्म में लिखेंगे। तो क्या करेंगे, हम टू नाइन्टी सेवन को हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये हो जाएगा two ninety seven seventeen plus three, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू नाइन्टी सेवन इंटू सेवनटीन में थ्री ऐड करेंगे, ये हो जाएगा ट्वेंटी, और टू नाइन्टी सेवन को हम ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखो टू नाइन्टी सेवन, यहाँ पे एक ये ज़ीरो तो आएगा ही आएगा, तो इस ज़ीरो को हम पहले ही लिख लेते हैं। अब हम मल्टीप्लाई करते हैं सिर्फ टू से, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर लिख लेंगे, वन यहाँ लिख लेंगे, टू नाइन ज़ा एट्टीन, एट्टीन में वन ऐड करेंगे नाइनटीन आ जाएगा, नाइनटीन का नाइन लिखेंगे और वन यहाँ लिख लेंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर में वन ऐड करेंगे ये हो जाएगा फाइव। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा हमारा फाइव नाइन फोर। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। आसान हो गया, इसका इस्तेमाल किया तो हमने। तो यहाँ पे भी हम पार्ट बी में देख लेते हैं। यहाँ पे देखो five four two seven nine यहाँ पे भी है, five four two seven nine यहाँ पे भी है। तो हम क्या करते हैं, इसको कॉमन ले लेते हैं। तो इसको हम जब बाहर लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, five four two seven nine, ये हमने बाहर लिख लिया। अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे ये नाइन्टी टू बचेगा प्लस यहाँ पे क्या बचेगा एट, तो ये हमने एट लिख लिया। अब नाइन्टी टू में एट ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड हो जाएगा। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, five four two seven nine into one hundred, और वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना आसान होता है। तो क्या करते हैं हम, इसमें दो ज़ीरो बढ़ा देंगे, five four two seven nine zero zero, ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम सी वाला पार्ट देख लेते हैं। सी वाले पार्ट में क्या है, eight one two six five यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। तो हम क्या करेंगे, इसको कॉमन ले लेंगे। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, सी वाला part eight one two six five into अंदर क्या बचेगा यहाँ पे वन सिक्स नाइन माइनस यहाँ क्या बचेगा सिक्स नाइन। ठीक है, तो अब यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन से सिक्सटी नाइन निकालना आसान है। किस तरह से निकालेंगे, one six nine minus six nine, nine में से नाइन जाएगा ज़ीरो, सिक्स में से सिक्स जाएगा ज़ीरो, वन बचेगा, तो ये आएगा वन हंड्रेड। ये क्या हो जाएगा eight one two six five into one hundred. तो यहाँ पे ये ज़ीरो बढ़ा देंगे तो ये हो जाएगा eight one two six five double zero. तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम डी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पे डी वाले में क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा चीज़ें अलग है, पहले इसको लिख लेते हैं। Three eight four five into five into seven eight two plus seven six nine into twenty five into two one eight. अब यहाँ पे हमें कोई भी चीज़ कॉमन नहीं मिल रही है, तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब इसमें देखो ये दे रखा है नंबर, ये नंबर दे रखा है, अगर हम इसको ऐड करते हैं तो देखो seven eight two two one eight, और जब इसको हम ऐड करेंगे two plus eight ten, ten का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ लिख देंगे, one eight nine nine one ten, ten का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे, वन यहाँ लिख देंगे, one seven eight eight plus two ten, ten हम यहाँ पे लिख देंगे, तो हो गया वन थाउजेंड। तो हम क्या करते हैं कि हमें कुछ ऐसा जुगाड़ बनाना पड़ेगा कि ये जो है ना ये ब्रैकेट के अंदर रह जाएं, जिस तरह से ये रह जाते हैं ना इस तरह से। तो अब अगर हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करें, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करें, तो यहाँ पे अगर ये दोनों इक्वल आ गए तो हम क्या करेंगे, इनको कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम इनको मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो थ्री एट फोर फाइव, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का फाइव यहाँ लिखेंगे और टू यहाँ लिखेंगे। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू ऐड करेंगे ट्वेंटी टू आएगा, ट्वेंटी टू का टू यहाँ लिखेंगे और टू यहाँ लिखेंगे। फाइव एट ज़ा फोर्टी, फोर्टी में टू ऐड करेंगे फोर्टी टू आ जाएगा, फोर्टी टू का टू यहाँ लिखेंगे और फोर यहाँ लिख देंगे। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन में फोर ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा नाइनटीन। तो ये आ गया हमारा nineteen thousand two hundred twenty five. इसको हम यहाँ लिख लेंगे nineteen thousand two hundred twenty five into seven eighty two plus, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। यहाँ पे देखो सेवन सिक्स नाइन ट्वेंटी फाइव। अब देखो फाइव नाइन ज़ा कितना होता है फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव का फाइव लिखेंगे और फोर हम यहाँ लिख देंगे। फाइव सिक्स जा थर्टी, थर्टी में फोर ऐड करेंगे थर्टी फोर, थर्टी फोर का फोर यहाँ लिख देंगे और थ्री यहाँ लिख देंगे। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में थ्री ऐड करेंगे थर्टी एट, ठीक है, यहाँ पे क्रॉस लगा देंगे। टू नाइन जा एट्टीन, एट्टीन का एट लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे, इसको काट देते हैं। टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में वन ऐड करेंगे थर्टीन, थर्टीन का थ्री यहाँ लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे। टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन में वन ऐड करेंगे ये हो जाएगा फिफ्टीन। अब इनको ऐड कर देते हैं, ये हो जाएगा हमारा फाइव, एट और फोर टू ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व का टू लिखेंगे और यहाँ पे वन बचेगा तो वन को यहाँ लिख देंगे। One eight nine nine plus three twelve, twelve का टू लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे। वन प्लस थ्री फोर हो जाएगा, फोर प्लस फाइव नाइन हो जाएगा, नाइन को यहाँ लिखेंगे और वन यहाँ लिख देंगे। तो यहाँ पे भी क्या आया nine thousand two hundred twenty five, तो यहाँ पे हम लिख देंगे nineteen thousand two hundred twenty five into two hundred eighteen. अब यहाँ पे भी nineteen thousand two hundred twenty five है, यहाँ पे भी nineteen thousand two hundred twenty five है, दोनों को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ से nineteen thousand two hundred twenty five common लिया, यहाँ बचेगा seven eight two plus two one eight, और इन दोनों को हमने ऐड किया था, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड किया तो हमें क्या मिला वन थाउजेंड। तो यहाँ पे ये हो जाएगा nineteen thousand two hundred twenty five into one thousand, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे, बाकी ज़ीरो लगा देंगे। Nineteen thousand two hundred twenty five one two three, तीन जीरो लगा दिए, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन समाप्त हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बस इतना ही।